हेलो काईज, वेलकम डूटेकी आसर ही डिव चनल एंगेस आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंड आते 10,000 रुपीज का बज़ेट है कोई बड़िया सी 5G All-Owner स्मार्टफोन बता दो तो मार्केट में आपको एक से दू अप्शन देखने को मिलते तो अपना जो 24-hour का experience है वो भी आज की सुड़िय में अप्लों के साथ में शेयर करूँगा 10,000 रुप में कैसा phone है complete details देने वाले हो तो guys चलिए वीडियो स्टाइट करते है So friends वीडियो स्टाइट कर लेते हैं अपर unboxing experience के बारे में तो आपको black color का box मिलते है देखने को मिलेगा device को निकाल देते हैं भी रखते है side में इसके साथ में आपको 18 watt का fast charger देखने को मिल जाता है type-c वाला cable यहां पर दिया गए तो यह तो थी बात यहां पर unboxing experience की अब मैं जो एक दिन से यहां पर यह smartphone को यहां पर use करो अपने first impression जो आप लोगे साथ में share कर देता हूँ सबसे पहले बात कर लेते हैं यहां पर यह smartphone के build, design and first look and physical overview के बार में physical overview के अगर हम बात करें तो back मागर आप देखोगे circular tap का camera layout देखने को मिलता है काफी बड़ा सा है दिखने में काफी unique सा देखने को मिलता है अगर आप देखोगे 3.5 headphone jack का support मिल जाता है उसी के साथ में आप आपको main microphone है type-c port and speaker grill यहां पर ती गई है टॉप अगर आप देखोगे तो बिलकुल सा plane है तो guys अब बात कर लेते हैं आप बिल quality in hand feel के बारे में बिल भी नहीं लगता है मेरे साब से 15-17,000 रुपे के जैसे फोन आते न वैसा design दिया गया है तो बिल quality in hand feel मुझे काफी बढ़िया लगा है next point की बात करें तो एक unique सा feature है ring light वाला back पे अगर आप देखोगे तो आपको एक अलग से lighting देखने को मिल जाते है जो के शायद ही यह price point पे कोई other brand दे रहे है जैसे ही आप यहाँ पर charging पे लगा तो यह notification आता है यह call वगरा notification आता है तो यहाँ पर जो आप बोसकते हो यह light जलने लग जाती है और आप उसे medium low high पे भी यहाँ पर set करके रख सकते हो और बन करना है तो आपको बन भी कर सकते हो तो ring light वाला feature परसली लावा की तरफ से काफी बढ़िया add-on है नेक्स अगर हम बात करें इसके display के बारे में तो यहाँ पर आपको 6.56 इंच का एक center punch hole के साथ में 90 Hz efficiency के साथ में IPS display मिलता है HD plus resolution यहाँ पर दिया गए अगर आप देखोगे तो bezels ठीक ठाक से जैसे की budget phone में आते है वैसे कुछ आपको देखने को मिलता है वीडियो quality की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर YouTube से में एक वीडियो प्ले करो colors अगर आपको काफी बढ़िया निकाल के दे देता है हाँ अगर full HD display रहता तो और बढ़िया हो सकता था but still मैं कहूंगा display quality मुझे काफी सही लगे हैं सबसे बढ़िया यह लगा generally आपको water drop notch वाले display मिलते है यहाँ पर center punch hole दिया गया है जो के काफी सही है next point के अगर हम बात करें RAM and storage के बारे में total Indian market में दो winend में launch कर गया है 464 and 698 मेरे पास तो 698 वाला winend है 464 जो आपका 10,000 रुपे का 698 वाला जो आपका 11,000 रुपे में देखने को मिलते है triple card slot भी है UFS 2.2 भी देखने को मिलते है LPDDR 4X वाला RAM type भी यहाँ पर दिया गया है next अगर हम बात करें के performance के बारे में तो यहाँ आपको media tech का density 60-20 वाल एक 5G chipset मिल जाता है जो कि आप कह सकतो N22 score lag around आपको 4 lakh के आसपास देखने को मिलते है डे-टू-डे टास में मैंने जितना भी एक दिन में इस्तेमाल करो मुझे ऐस सच कोई lag वगरा फिल नहीं हुआ है gaming वेगर आप PUBG वगरा खेलते हो smooth settings वेगर आप medium to normal settings वेगर आप खेलते हो तो gaming आप बुल सकते हो decent आप क्या आप कर लोगे जो basic game है, subway, surfer वगरा वो काफी बड़िया तरीके से चला के दे देगा तो overall performance मुझे ये smartphone का काफी सही लागा around 10,000 रुपीस की rate में यहाँ पर heating issues होगरा भी मैंने यहाँ पर कोई भी face नहीं करो next अगर हम बात करें इसके cameras के बारे में जैसे ही आप indoors माँगे तो जैसे कि हर budget phone में आप बोसकते हो काफी grains होगरा मिलता है, जो quality low हो जाती वैसे ये smartphone की भी हो जाती है जो primary sensor आप कह सकते हो decent आपका जो budget में मिलता है वैसे कुछ मिलता है, जबकि जो 8 megapixel का selfie camera है 8 megapixel के हिसाब से अपना काम करके आपको दे देगा next अगर हम बात करें, उससे पहले एक और इक चीज़ आपको बता दू यहाँ पर जो video recording है, जनरली अगर आप देखोगे यह price point पर आपको 1080p तक के max video recording का support मिलता है लेकिन यह smartphone पर आपको 2K resolution तक के आप जो video recording निकाल पाओगे जो के काफी सही है next अगर हम बात करें सके Android version and UI के बारे में तो Android 13 out of the box मिल जाता है and close to stock Android वाले experience मिलता है no ads, no bloatware, जो के budget phone में काफी बढ़िया बात है ads वगर आते है, बिल्कुल से आप बसकता experience खराब हो जाता है जो के यह phone में आपको नहीं मिलते है and उसी के साथ में मैंने जितना भी एक दिन में इस्तेमाल करा हूँ UI भी मुझे काफी smooth लगा है and कोई आप बसकता हो settings वगरा में भी कोई ads वगर आपको देखने को नहीं मिलते है जो के काफी बढ़िया बात है update कितने साल का मिलेगा तो लावा वाले लोग में promise करा है के Android update and दो security patch Android 14 तक क्या आपको update देखने को मिलेगा तो और all software experience अगर आप 10-11 जाओ रपे के phone के साब से देखते हो यह भी मुझे काफी सही लगा है next point के अगर हम बात करें वह इसके haptics vibration motor कैसे है vibration motor मैं कहूंगा decent है बहुत बेकार भी नहीं है बहुत अच्छा भी नहीं है next अगर हम बात करें इसके speakers के बारे में तो यहाँ पर आपको single bottom firing speaker दिया गए quality wise मैं बलूँगा loudness तो काफी बढ़ी है and quality मुझे एक average type की लगी है next अगर हम बात करें इसके sensors के बारे में तो यहाँ पर आपको सारे sensor देखने को मिल जाते है सिर्फ एक sensor missing है जो कि है gyro sensor next अगर हम बात करें इसके battery life and fast charging को लेके तो यहाँ पर आपको 5000 image की battery मिल जाती है 18 watt का fast charger out of the box मिल जाता है तो एक दिन तो आराम से निकाल देखा रहा अगर आप medium normal से user हो तो देर दिन भी आपका जा सकते है आपका नॉर्मल जो 18 watt में होती है वैसे ही कुछ देखने को मिलता है तो guys यह overall यहाँ पर मेरे fast impression थे हैं यहाँ आप लावा blaze 2 5G smartphone को लेके अब price point हो जैसे के मैं आपको बताया 464 वाला 10,000 रुपे का है तो मैं बलूँगा अगर आप कैसे भी type के user हो 464 से बैटा रहे 1000 रुपे बढ़ा के जो 11,000 रुपे मतब 10,999 में जो मिल रहा है आप इसका 698 वाला variant ले लो क्योंकि RAM भी आपको ज़दा देखने को मिलेगा Storage भी आपको डबल देखने को मिलेगा 10,11,000 रुपे के साबसे as my मतब जितने भी मैंने testing वगरा करो मुझे personally ये smartphone काफी बढ़िया लगा design आपको bill quality premium मिल जाती है display हाफ full HD रहता मेरे साब से वही यहाँ पर थोड़ा सी आप बोसकता पीछे full HD देते तो और बढ़िया यहाँ पर हो सकता था उसी के साथ में performance आपको अच्छी मिल जाते है सारे 5G बैंड के support है camera's भी मुझा कहूंगा decent type के मिलते है software experience मुझे काफी बढ़िया लगा battery life भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है तो definitely अगर आपका 10 से 11,000 रुपे का budget है यह smartphone की तरफ आप देख सकते हो पसंद आए लाइक करें शेयर करें चैनल का सब्सक्राइब कर देना ना मिलता आप से लिए कसी फूडियो में जब तक के लिए thank you